हुआ करते हैं को हैं करते हैं आज अपनी टैक्स की सए clone c क है क्लास फाइव है आ इसमें हमने लों का वही रेट्स टैक्सवालई टॉपिक कंटेनियू चलेगा थीक है रेट्स ऑफ टैक्स वाले टॉपिक कंटिनीव चलेगा मेरी ये पांच भी क्लास है बेसिक कंसेट चैप्टर के लास्ट क्लास है आज अपना बेसिक कॉंसर्ट पुरा खतम हो जाएगा इंक्लूडिंग प्वेशन आसे आज की क्लास का जो मेंट टॉपिक है वो है सर्चार्ज आज की क्लास के अपना मेंट टॉपिक है सर्चार्ज है यहां से अपना डिस्कॉशन स्टार्ट होएगा सर्चार्ज से लेकिन मैं उसके पहले जो भी पढ़ाया हूं वो मैं एक बार तुमको याद दिला देता हूं ठीक है सुनो एक मेरा बात को तुम लोग समझ टार्फ में काईएवरी कंसेट्स है पूरा कंसेट्स समझ में सारा एगा लेकिन कांसेट्स के साथाथ टैक्स में टेटर बहुत ज़ादा है समझेड़ों टैक्समें जो डेटा है इनफॉरमेशन इनफिर जियुक्त हैं त्प्ती ज़्यूदा है अगर मों लोग याद नहीं रखे तो हम लोग गए काम से जितना information और डेटा टैक सब्जेक्ट में उतक किसी में नहीं आता याद करने के लिए तो अगर तुम नहीं आत करोगे information तो मैं तुमको सच बोल रहा हूं तुमारा concept कितना ही मजबूत हो कितना ही मजबूत concept हो तुम भूल जाओगे और भूले ना तो उसके बाद फिर confidence तूटेगा तो इट नीड़ रिविजन जो अपने first class से बोलते आ रहे हैं तुमको कि मैं रिवाइस करना है एक क्लास मेरी तुमारी जो ढाई गंटे की होती है two and a half hours की उ तो मैं तो अभी पिछला दिन का जो भी है वह एक बार रिवाइस करा रहा हूं थाकि अपने continue रिदम में आ सके हैं ठीकी चब देखते हैं ओके यह calculation देख लो जड़ा calculation of taxable income total income पहले पांचों हेड्स में आपका income calculate होता है पांचों हेड्स के अंदर अलग अलग तरह की deductions और exemptions हैं वो हटाने के बाद तुमको क्या मिलेगा ग्रॉस टोटल इंकम एक बात बताओ इस टैक्स कैलकुलेटेड और टी आई टी आई टैक्स नॉट कैलकुलेटेड और जी टी आई आप जी टी आई से पहले डिडॉक्शन संदर चाप्टर 6 से लेस्ट करोगे फिर उसक दूमेंटेडीड के उपर आपको टैक्स रेट हैं तैक्स लेट खरना है और एक ड्यक्राइबढुबटेड हों तें चीजे नमबर वन क्या लिखा बोरड पे टैक्स वेट ніमबर तो टूटल Anker number three tax liability tax liability मतब how much an assessi is supposed to pay so tax stability कैसे मिलता है box में एक्वेशन है tax liability is obtained by applying the tax rates on total income अब सबसे ज़्यादा complicated tax calculation होता है इंसानों का individuals का we know that there are seven types of persons okay seven types of persons but उसमें सबसे अदा complicated tax calculation है इंडिविज्वाल का तो अभी इंडिविज्वाल पर ध्यान देना अचा इंडिविज्वाल का जो taxation calculation लो सीख रहे हैं that applies on four types of persons that applies on four types of persons number one individual number two huf number three aop boi number four a jp a jp का बोलो तो इंडिविज्वाल के लिए जो सीखरें अप्लाइज ओन four types of persons के वल इंडिविज्वाल में और यह बाकी इन इधर इंडिविज्वाल और बाकी तीन में एक ही फरक है रिवेट का किसका फरक है रिवेट इंडिविज्वाल की अगर taxable income पांच लाग तक है अगर इंडिविज्वाल की टैक्सिबल इंकम पांच लाग तब है तक है तो उसको जो ड्हाइलाख रुपया न उसके साड़े बारा जर का रिवेट मिल जाएगा ठीक है बस यह एक इंडिविज्वाल को एक्स्ट्रा है नहीं तो बाकी इन चारों का ए पर दस दशता कि एक रुपया से लेके इंफनिटी तक इसको स्कुलाब में तोड़ो इसको स्कून आप में तोड़ो सेकंड कॉलम को देख लून नें बढ़ा कर नें स्कुन को नें नेक्स स्थाइव लएवपांच फिर सीधा नेक्स्था फैव लाइक 20 परसेंट मिस्टेक नहीं करना है त्वेंटी परसेंट फिर उसके बाद दस्ता खतम हों कि आफ्टर जो भी है कितना रेट थीस परसेंट सिंपा थीस परसेंट एक लिए अच्छा इसको क्यालोकुलेट करने का भी है वर शॉटकट जो दिख रहा है बगल में आपको डायलाग तक तो आ पांच लाग ऑनवर्ड्स अगर कमाई पांच लाग के उपर दस्ताक तक है तो शॉटकट फॉर्मूला साड़े बारा हजार रुपया प्लस बीस परसेंट आफ टी आई माइनस ती आई माइनस फाइलाग और फिर लास्ट वाले का क्या है एक लाग बारा जार पांसो प्लस टी आई माइनस दस लाग यह शॉटकट है लॉंग तरीके से भी आप निकाल सकते हो शॉट तरीके से भी निकाल सकते हो आपकी मरजी है अच्छा जिस बंदे की उमर साट साल के नीचे है सिस्टी एर्स के नीचे यह रिमेंबर आई गेवी एक्जांपल हम लोग सब की इंक और अगर मेरे नाना जी का एक्जांपल लूँ एक्टी प्लस हैं वो सूपर सीनियर बोलते हैं एक्टी प्लस को उनका कितना बेसिक एक्जम्चन है पांच लाग बहुत अच्छा पिर हम लोगों ने इसके दो तीन एक्जांपल किये लॉंग में शॉर्ट में तर्से निल नेक्स धाईलाग सारे बाराजार नेक्स पांच लाग एक लाग फिर आफ्टर तैर पांच लाग पांच लाग इंडू 30 परसेंट डेलाग तो सब तो टोटल किया इड़कम सू दो बासर्ट पांसो शॉर्टकट में होता तो पंद्रह लाग की जबफ दस तक तो एक ल सब्सक्राइब कर रहे थे बेसिक एक्जम्शन लिमेट है सबका लिखा हुआ है एज को लेकिक पॉइंट था नाओ इस वन इस गुड़ कैलकुलेट करने का टैक्स का स्ट्रॉक्चर देखो सबसे बहले बेसिक टैक्स निकलता है फिर एर सरचाज और लेस रिबेड दोनों सब्सक्राइब को एक होगा दोनों एक साथ नहीं हो सकता फिर थर्ड नंबर क्या लेस माजिनल रिलीफ यह माजिनल रिलीफ वाला जो टॉपिक है सरचार से जुड़ा हुआ है तो पहले सरचार सीखेंगे तब यह समझ में आएगा और लास्ट में क्या है है एल्ट एन अब यह तुम लोग बनाया था लाइन यह जोड़ा लाइन है टोटल इंकम अगर 0-5 के बीश में डैश तो रिबेट मिलेगा पांस से 50 ठेंगा मिलेगा ना रिबेट ना सरचार्ज पचास लाग के ऊपर इंफिनिटी तक सरचार रिबेट तो होगा नहीं सरचार्ज माइन माइनस माजिनल लीव इस सम केसे हर बार नहीं वह जाएगा फिर दोनों को जोड़के बोलेंगे सरचार्ज ठेक है वैन वी से सरचार्ज इट मीश सरचार्ज माइनस अग्डियर ना वा दिखकत हो नहीं सही है यह सरचार्ज होता क्या है पहले हम कोई सीखना रिबेट वग सबसे पहले मुझे जानना है सरचार्ज होता क्या है इस अधिशनल टैक्स ओन देशिक टैक्स इस अधिशनल टैक्स ओन देशिक टैक्स इन प्रोग्रेसिव मैनर इन प्रोग्रेसिव मैनर फुल स्टॉप यह प्रोग्रेसिव मैनर का मतब क्या है जो जितना ज्यादा कमाएगा वह और ज्यादा टैक्स देगा अच्छा अब मेरी बास सुनो एक परसन है ठेके एक बाद नाम ले लेते हैं उसका हम लोग इस टी आई जी टी आई नहीं सीड़ा टी आई मतला टोटल इंकम होटल इंकम कितना उसका चार करोड उपया ओके हैं क्लियर सी बात है यह आदमी 30 परसंट के ब्रैकेट में फॉल करता हैं इस पर पांच परसंट लगेगा कि 20 परसंट की 30 परसंट हाँ उसको वह शुरू वाला पांच बीस से तो फरक पड़ेगा ही नहीं दस लाग से बहुत उपर है तो यह तो मेंली यह इंसान 30 पर फरक पड़ेगा 30 परसंट के स्टाब में अच्छा एक दूसरा इंसान और है सौरव राम फिर सौरव सौरव की जो इंकम है वो डेड़ करोड जादा अच्छा तो डेड़ करोड वाला सरकार को बोले देखिया मैं गरीब हूं मैं गरीब हूं वह ज्यादा कमार है उससे तो और जादा टैक्स तो मैं 30 पर संदे रहा हूं वह भी 30 पर संदे रहा है इस इस नौट फेर ही शुड पे मोर तो गवंनन्मन पोला एक क चाइज डालेंगे उस पップ 25 परसंट सर्चार्ज डालेंगे तिम्हें प्रक्षार बत नम सब्सक्राइब पुनेइड नंदय पक्रण करिके सुना में क्या नाम को सोचने मूत सेमेड नमत ब् ant करूंद्य को पुनीथ बल्र dwarf um कनीट अथा उस बन्दे की कमाई है फंद justification तो पंदरा कोड़ वाले को दे के राम बोला गवर्मेंट को की सर मेरा चार कोड़ उसका पंदरा कोड़ मैं तो गरीब हूं तो उस पे ज़्यादा तो गमरा ठीक है राम तुम्हारा चार कोड़ ना तुम पे 25% सरचार्ज और वो जो बंदा आया ना पुनीत 15 वाला उस पे 37 सरचार्ज उस पर कितना 37% सरचार्ज जो जितना ऊपर जा रहा है बढ़ते जा रहा है बस अब तो कहीं रुखना पड़ेगा ना 37% हो गया मतब अब शांती अब यहां इसके बाद कोई और को लेकिया जो कि मुकेश अमानी को 37% उससे ज्यादा नहीं तो सरचार्ज की चार रेट्स अप्लिकेबल है फ्रॉम यॉर टर्म ओके असेस्मेंट यह 2021 ओनवर्ड्स ठीक है चार्ज रेट्स लगरें सरचार्ज की क्या-क्या मैं इंडिविजूल्स पढ़ा रहा हूं अभी सर्फ यह इंडिविजूल असेसी की उपर है बाकी सारे असेसी का और अलग है वो जब जाएंगी तो पढ़ाएंगे अभी इंडिविजूल्स पढ़ा रहे हैं मैं क्लेजार रेटे सफ nuts 10еро 15 307 विडिविदी इस यह इस अर्ष अजायता कमाईगा और शकहबर एक्स्टा सर्चार्ज देगा वाट शर्चार्च सब्सक्रां टैक्सरच चीजज़ tax on tax आप जो basic tax निकाल लोगे ना उसी से हम लोग मल्टिप्लाइब करेंगे ओके ऊपर कर रहा हूं हाँ सर्चार्ज इक्वर्टू कि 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 पी आई देखके आपने बेसिक टैक्स निकाल दी आप बेसिक टैक्स की उपर मल्टिपलाई करके आएगा सर्चार्ज ओक यह दस परसें 15 परसेंट 25 परसेंट और 37 परसेंट अब बुक में शो कर देते हूं यह अपना रेट्स अविंकम टैक्स चाप्टर चल रहा था है न इ पेश्ट मेंडी वन जो व्यक्ति की इंकम 50 लाग से ज्यादा है पर एक करोड के अंदर है उस पर सर्चार्ज है 10 परसेंट जिसका एक करोड से ज्यादा है पर दो करोड के अंदर है 15 परसेंट जिसका दो करोड से ज्यादा है पर पांच करोड तक है 25 परसेंट और लास्ट पांच कोड़ के ऊपर कितना 37 परसेंट सो आपके पास सरचार्ज के कितने रेट्स है चार थस पंदरा पचीस सेंटिस ठेक है थेखेंगे थस पंदरा पचीस सेंटिस काश यह लोग 10 15 25 35 करता तो यात करना इसी होता है ना तो होता ही है कि यही सब चीजें होती चोटी-चोटी जम लोग भूलने लग जाते हैं ओके टैक्स में यह सब छोटा-छोटा इंफोर्मेशन इतना जादा है कोई लिमिट नहीं है तुम आगे बढ़ते जाओगे भूलते जाओगे तो सब्सक्राइब लिए एक समय के बाद ना वो तुम्हारे लिए एकदम नाच्रल हो जाएगा पुरा याद रट्टा एकदम ओके 10 15 25 37 यह रेट है अचा किस किस पर कैसे कैसे जो पचास लाग से कोड़ों की बीश में कमाएगा दस जो एक करोड़ों से दो कोड़ों कमाएग पंदरा जो दो कोड़ों से पांच कोड़ों कमाएगा पचीस और जो पांच कोड़ों की उपर कमाएगा थरी सेवन ओके दिस दा सरचार्ज का रेट एक समझमारी बात यहां तक दिकत दिये ना चलो अभी थोड़ा क्यालोकुलेशन करते हैं हलका फुलका मैं तुमको इसक सॉलुशन सम्स वगेरे दिखा देता हूं ठीक है ओके ना एक एक एक्जामपल खरा रहा हूं उसी में मतलब मैं तीन एक्जामपल बिल्ड कर दूँगा मैंने एक्जामपल लिया था नहीं यह राम सौरा पुनीत का तो उनी को लेके पकड़के एक्जामपल सॉल्फ करते ह करो स्टार्ट रखना प्लीज बाजू में और हम लोग बेसिक टैक्स निकालने के लिए आज शॉर्टकट मारेंगे लॉंग कट नहीं ठीक है तीन बंदे थे नाम क्या था उनका नहीं सबसे छोटा कमाई करने वाले का नाम क्या था सौरव सौरव का टैक्जिबल इंकम था डेड़ करोड है ना राम चाहर को फिर एकदम हेवी कूदा था पिक्चर में और नहीं है अब पंदरा कर दोड़ा अच्छा इनका बेसिक टैक्स हमें कैलकुलेट करना फटाक्स यह बेसिक टैक्स यह लोग सब बड़े अमाउंट्स में तो यह लोग तो सीधा लाप के 30 पॉसंट वाले में आएंगे तो इनका फॉर्मूला होगा एक बारा पांसो प्लस थार्टी परसंट ओफ पी आई माइनस दस लाग कि लाट इस देपॉर्मूला यह तो बड़े लेवल पर आगे न तो इनका तो सीधा फॉर्मूला मारके फटाक से निकाल देंगे एक लाग बारा पांसो प्लस थर्टी परसंट टी आई माइनस दस लाग इधर मेरे को देखो इदर तुम लोग जब यह सॉल्वाल करों तो तुम्हारा स्टाइल क्या होना चीज़ से मैं बोल रहा हूं पहला बंदा जो है पहला बंदा सौरव उसकी कमाई कितनी है बेर करो क्याना इसे 150 लाग लाग में सोचो 150 लाग तो 150 लाग माइनस दस लाग कितना होता है 140 लाग का 30 परसंट एक स्टुचाल एक सिंगे एक स्टुचाली सक्का 30 परसंट 42 लाग साएगा 14 इंटु 3 का 42 लाग स्टुच्ट लाग स्टू लाग प्लस एक लाग बाराजार पान सो 43 लाग बाराजार पान सो राइट डॉण चार खुड़ वाले का बोलो 400 लाख माइनस 10 लाख 390 लाख अभी मेरे को भी क्या खुड़ चीए 390 लाख इंटू 30 परसंट 117 लाख 117 लाख प्लस एक लाख सम्थिंग 118 लाख कहां से लोग कमा रहा है इतना रहें कर एक सो अठार लाख बारा पांसो चार करोड कमाने वाला सवा करोड रुपया तो गौर्मन को टैक्स दे रहा है कि देखरों 30 पराकर में ना यह है अभी सर्चार्ज भी देगा निचे अब पंदरा क्रोड वाली का क्या होगा उसका तो बड़ा मौंट है का चारपाश को कुछ पंदरा क्रोड मतलब फंदरा सो लाख माइनस दस ता तो वह गुस्से में बूला दस भी क्यों देरो अंदरा सो माइनस दस चौदा सो नबबे चौदा सवनबबे इंट थीस परसेंट 447 लाक्स प्लस एक लाग बारा पांसो इंगला डैक्स दिनों का यह दिस वसब बेसिक टैक्स ओके नाओ बीविल जेलो दा सरचार्ज ऑल्सों सरचार्ज कितना एगा इनक्यों पर पहले सरचार्ज का रेट लिखना क्योंकि सरचार्ज का रेट सेम नहीं है देर करोड़ देर करोड़ वाला जो है यह एक करोड़ से दो करोड़ के बीश में है ही पॉस बिट्वीन एक से दो करोड़ मैं बास तो नहीं आ रहा है पचास लाग से करोड़ कितना है 10% see sometimes you have to imagine the figures close your eyes imagine the figures ठीक है 50 लोक से करोड़ था 10 परसंट 2 करोड़ था 15 दो करोड़ से पांच करोड़ था 25 परसंट 5 करोड़ के ऊपर 37 परसंट तो देरा वाला एक से दो के वीश में चार करोड़ वाला दो से 5 के वीशables और यह तो मोरदान 5 तुह धून्स पर परेट अफ o Surtina कम ब्रटिप्लाइ करकर के परसेंटेज निकालो निसर चार्ज इक्वल टो कि सबसे पहले तिरालेस बाराफ पांसो तिरालेस बाराफ पांसो इन्टू पंदरा परसेंट शिस्टी इस लाक पॉर्टिसेक्स है ना शिक्स तक फॉर्टिसिक्स हा रहा है ना शिक्स फॉर्टिसेक्स बावाल तो है फिर एक सो अथारा ओश एक सो अथारा बाराफ पांसो एक सो अथारा बाराफ पांसो इन्टू पचीस परसेंट उन्तिस लाक एक बाराफ पतो तो तुम्हारे क्यालकुलेटर में 29 लैक्स लिखा हुआ रहा है कि टू कॉमा 953 कॉमा 12 कि इसमें सीधा 29 लैक्स लिखा हुआ रहा है इस बावाल है 29, 53 क्या आगया 125 अब यह 30 संपर से वाला रोएगा घर पर बैठके यह 448 125 00 into 37% मैं अब बार बोल देता हूं मेरे में आ रहे हैं एक करोड पैंसेट लाग एक करोड पैंसेट लाग आ रहा है कि एक करोड पैंसेट लाक असी हजार जेसंट यह तो शोड़े गावा पका हरी जोड़ना भी है 448 125 अरे यारे मिले को बताओ कितना आ रहा है छे करोड तेरा लाख आ रहा है क्या लास्ट वाले का लास्ट वाले का बोलो में रूखो कि क्या रहा है लास्वाद बेसिक प्लस सरचार्ज छे करोड तेरा लाख नाइन्टी थ्री थाउजन वन प्वेंटी फाइव पंदरा करोड कमा की गुना कर दिया यह जीवन में यार तुम इमाजन करो पंदरा करोड़ कमाने रहे छे कोड़ा किलो टैक्स ठीक है यूल फील लैक कमाना छोड़ दें फिर आगे जोड़ो एक सो अठारा बारा पान सो एक्चुली ना इस तरह का जो इमोशन आता है यह हम लोग का तब ही आता है जब हम लोग उत्ता कमाते नहीं है समझ गए बात जब तक तुम वहां पहुंचोंगे तुमारा इमोशन भी सारा चेंज हो जाएगा ठीक है तब तुमको उ परदाश नहीं हो रही है इसलिए अभी से दिमाग में वो टैक्स इवेजन की प्रवरत्ती चाली हो जाती है बट वेन यू रीच डाट लेवल यौर थाट चेंज तुमारा सोच इतना बड़ा हो जाता है तुम बड़ा सोचने लग जाते हो तब तुमको यह सब छोटे फॉर्टी से एक करोर फॉर्टी सेवन लाग सिस्टी पाइट ताउजन इस वाप पर एक फिर आगे बहुत बड़ा नंबर से वाटना हाँ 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 646 875 49,59375 सही है यह आया बॉस टैक्स प्लस सरचार्ज अचा मैंने ना इनका टैक्जिबल इनकम इस तरह का लिया था कि इनके मार्जिनल रिलीव लगेगा नहीं वह तुमको थोड़े दिर बाद पता से जाएगा इनके केस में यूट आप टूलेस मार्जिनल रिलीव का मतलब होता है बाउंडरी से जब थोड़ा से जादा मतलब इधर देखो बाउंडरी क्या है रफ फर्क डॉ कि एक करोड से लेके दो करोड दो कोड से लेके पांच कोड मोर दैन पांच करोड यहां पर गौर से देखो तो आपके पास चार बाउंडरी जां पांच करोड दो कर बाउंडरी एक करोड एक करोड तक रहते हो तो कितना दस परसंट दूसरा बाउंडरी दो करोड तक रहते हो तो पंदरा परसंट तीसा बाउंडरी पांच करोड तक रहते हो तो पचीस उसके बाद से तेस तो मार्जिनल रिलीव का जो केस आता है न वह इन तीन बाउंडर जीरो सरचाच अगा सोच के देख लो यह का सैसी एडॉट पचास तक कमाता है तो सरचाच कितना है जीरो देखो उसके लिए होना चीह ओए अब अगर वो पचास लाख रुपे के ऊपर एक रुपया भी कमाया तो उस पर दस पर सरचाच लग जाएगा और भेंकर आएगा सब पचास जार रुपया और 50,000 50,000 50,000 50,000 50,000 50,000 he has crossed 50,000 तो अब उस पर 10 पर सरचार जाएगा भेंकर आएगा वह एक्स्टा कितना कमाया 50,000 और सरचार जाएगा इतना बड़ा कि देख लाग चला जाएगा तो उस केस में सरकार ने बोला कि तुमारे साथ जाती नहीं बाउंडरी पर हो तो तुमारी बाउंडरी से ऊपर जितनी कमाई है उससे ज्यादा तुमारा टैक्स भढ़ने वाला नहीं है दार्स कॉल्ड मार्जिनल इस अप्लाइज इन पोर केसे अभी मैं सॉल्फ करूंगा तब क्लियर होगा ठीक है तो फिलाल के लिए तुम देखो तैक्स के उपर सर्चार्स निकालता है पहले ऐसकर कि ने नी तुमी सॉल्व करके लेस्ट करोगे एक बार सुनो यार यह डाउट पिछले क्लास में कोई पूछा था मेरे से मैं बता देता हूं रिबेट और यह जो मार्जन रिलीफ है या खुदी माइनस करोगे गवर्मेंट आपको अलग से रिफंड नहीं करेगा या खुदी कैलकुलिशन करो तुमी माइनस कर दोगे हैं ओक है क्लियर है मार्जन रिलीफ सबसे बहले मार्जन रिलीफ होता क्या है असैसीज को फॉल है इन सर्चार्ज कैटेगरी और हायर सर्थ हायर रेट सर्चार्ज कैटेगरी मार्जन रिली मार्जन रिली मार्जन मतब जरासा मतब पचास लग जरासा पार हो गया एक कोड़ पार हो गया स्लिटी तैस्टा कैसे बा इंकम पार्जन रिली मौर्ट। पाचास लग एक कोड़ दो क्रोड पाच कर वा यह जो एक प्रोड सरसम से बाजन रिलीफ स्लाइटली ज्यादा स्लाइटली ज्यादा चाहिए पचास लाग एक को दो को पांच को से जरा सजाता हो गया अच्छा मैं तुम को इस चीज़ सिखाता हूँ का लीट का दो तरीका होता है ग्रोस्रेट्वी और स्लाइब रेट्व होके हैं तो तुम लोग देखो चाहरा सर चार्ज हम लोग तोड़ तोड़ की काल्कुलेट कर रहे थे क्या कि पहला 50 लाग से कोड़ों पर दस परसंट फिर एक और से दो कोड़ 15 परसंट फिर 25 परसंट फिर 37 परसंट की हम लोगों ने सीधा एक ही बार में 37 ठोक दिया यह उताए ग्रॉस क्यालकुलेशन और स्लाब क पाच लाग दीस परसंट फिर उसके बाद 30 परसंट वह स्लाब कैलकुलेशन था ठेक है कि मतलब आप सब्सक्राइब पंदरा लाख रुपे पर बंदरा लाख रुपया तो पहले डाहला पर इतना फिर इतना फिर इतना सरचार्ज में वैसा नहीं होता सरचार्ज में आपक की इंकम जरासी बेसी है कितने से 50 लाख एक को दो को पांच को तो आपको मार्जनलीव मिलेगा और इस मार्जनलीव फॉर्मूला मार्जिनल रिलीव एक वर्टू मार्जिनल रिलीव एक वर्टू एक फिर आप आ अ तो तबल गव्टू झाल झाल कर दिखाऊंगा अभी धिरे देखना थोड़े देर में तुमको एदम आसान लगने लगा तुम एदम नाच्रल बोलोगे जो अभी इतना फॉर्मूला की तरह लग रहा है इतना कुछ ने नाच्रल निकलेगा सार्ट करें एक एक्जामपल लेते हैं हाँ एकाम को नो बुक का एक्जामपल ले लो और एजीर रहेगा कंप्यूट टैक्स दाइबिल्टी और मिस्टर ए पेज है 25 अच्छा इनका एज कितना है कि 42 मता सिक्स्टी के नीचे नौरमल है सांट तो इस पे वो ढही लग का स्लाइब है टोटल निकम कितना है देखो 51 लाग स्लाइटली मोर दन पचास तराग कि अगर मिस्टर एक इंकंफ पचास लाग होती है तो सर्चार्ज होता ही ना क्यूंकि सर्चार्ज 50 अख के बाद चालो होता है ओके पर इनका तो पचास तक जयस्ट थोड़ा से उपर एक लाग तो इन पर तो सरचाल लग जयएगा और उससे से टैक्स इतना बड़ा निकल कि आएगा कि एक लाक से वी ज़्यादा हो जाएगा लेकिन जब अप टैक्स निकालोगे तो बहुत ज्यादा आ जाएगा तो सरकार बले कि मइन करम का एप टॉटल इंकम प्राइज ऑफ सालरी इंकम एच पी इंटरेस्ट विडी उससे मुझा भी कोई मतलब नहीं है इगनोर सेस्ट में बता हूं वह सेस्ट लास्ट में आता है ना पहले क्या होता है बेसिक टैक्स एड सरचार्ज और लेस रिबेट लेस मार्जिनल लीफ फिर लाइड सैस तो सेस्ट लास्ट में आता है तो उसमें एकनोर करने की कोई बात ही नहीं वह तो मुझा थास्ड पर जोड़ी देंगे चलो वह इस इंसान का टैक्स निकालते हैं ओक है अगया लेट आप लेट आप लेट इस टैस्ट प्लस सरचार्ज इवा इसका निकाल के रितने टैक्स प्लस सरचार्ज कितना आएगा मिस्टर ए बेसिक टैक्स इसका टोटल इंकम इस आदनी का है 51 लाक बेसिक टैक्स पहले बता दो एक लाक बारा पांसो प्लस 30 परसंट ओफ 51 लाक माइनस दस लाक 41 लाक इंटो 30 परसंट 12 लाक तीस हजार प्लस एक लाक बारा पांसो यह सब का आ रहा है कि नहीं आ रहा है देख लो तो लोग नम करता है थेक है यह तो इसी है 51 लैक्स पर टैक्स निकलना कौन सी बड़ी बात है उससी परशर्ज ब़ुकॉश सरचार्ज और जो वह संय के इलियात है नीचे आख इस परसंट 10% of tax surcharge is a tax on tax surcharge is a tax on tax 10% taxable income से multiply मत कर देना जो basic tax है उससे multiply करना कितना आएगा 1,00,00 अच्छा एक चीज में तुम लोगो हम लोग भूल गए यहां पर आप देख रहे हो tax is rounded off to 10 रुपया तो यह भी पूरा complete calculation नहीं है वो तो मैंने सेस्थ भी तो मुझे निकालना है इसे मैंने round off नहीं किया याद रहे total income भी 10 रुपया से round off होता है जो आपका ultimate tax आता है वो भी 10 रुपया से round off किया जाता है तो अभी यहां पर सेस्थ निकालेंगे ना तो फिर उसको जोड़के जो आएका 10 रुपया से अपर round off कर देना तो राउंड निकाल अभी नहीं सीखे रहे हो बाद ने सीखेंगे अपने राइट ना वो concern नहीं है हम लोग का surcharge एड सरचार दस परसेंट वन लैक थर्टी फो थाउजन टू फिफ्टी हाव मच इस अपमिंग सेवन फिफ्टी कॉमा चे लिया साब दिया चार दिया चौदा लाग यह आरे टैक्स ओके तो एक आवन लग पर इसका टैक्स यह आ रहा है अब सपोज मान लो कि यह इंसान 51 नहीं कमाता पचास लाग कमाता तो इसका टैक्स कितना आता ठीक है सपोज मान लो यह तो पचास तक से जस्ट थोड़ा सा ज़्यादा कमाया एक लाग ज़्यादा कमाया है न हम अब मार्जिनली जादा तो सबोज अगर पचासता की कमाया होता तो इसका टैक्स कितना आता हूं है टैक्स लाइबिलेटी है इस पी आइख वर्टो पचास्टा अब डेसे की कोल टो एक बारा पांसो प्लस थर्टी परसंट आफ पचास तक मैंनस दसलाग तेरा बारा पांसो सर्चार्ज इकवल टो निल अब देखो अगर इस बंदे ने डॉट कमाया होता पचास लाग तो इसको टैक्स कितना आता तेरा बारा पांसो सर्चार्ज होता ही है नहीं है ठीक है पर यह क्यावल लाग एक लाग बीसी कमाया उसका टैक्स कितना रहा है उपर देखो 14,076,750 तेवर माइनस करो डिफरेंस कितना आ रहा है ठीक है डिफरेंस एक्वल तो 1476,750 माइनस तेरा बारा अंसो 164 250 1,64,250 यार देख तुम जरा कमाया एक लाग बेसी पर टैक्स कितना दे रहा है एक एक्स्ट्रा टैक्स कितना दे रहे है एक लाग 64,000 तो इससे बढ़ यह कमाता ही नहीं कमेंस शूच लो एक्स्ट्रा कितना कमाया पचास लाग से एक लाख रुप्या क्यावन लाग एक्दम फंडिजी टाइप का फिर हो गया कमाई कि आपकी वावन ल लेंगे तुमसे मतब तुमसे एक चॉंसर दूसों पजास नहीं देंगे चॉंसर दूसों पजास कम तो आपको 64,250 कम कर दिया जाएगा दार्स कॉल मार्जिनल रिली ठीक है कि ओके एक्स्ट्रा इंकम कितनी दी इसकी और एक्स्ट्रा टैक्स कितना आ रहा है यह 64,250 कम बोलते हैं मार्जिनल रिली रिली है मतब एक्स्ट्रा कमाया एक लाख पर उस पर एक्स्ट्रा टैक्स जो आ रहे है वो आ रहे है एक लाख से भी ज्यादा तो जो एक्स्ट्रा पोर्शन आ रहे है उत्ता गौर्ण्मन छोड़ देगे बोलेगे है जो proportion तो चलो इस आदनी का फाइनल केलकुलेशन दिखाए है में करें ऊपर्डे को किया कि का फैनल कल्कुलेश्यन यू इसको बिस टैक्स इक वल्टों कितना एगा एक बारा पानसो ट्लस ह De ठाक्स इकवल टो size थर्टी परसेंट रहां और फिफ्टी वन लाक माइनस टेन लाक वह आएगा इसका बेसिक टैस्ट हम लोग इसका बेसिक टैस्ट निकाल चुके हैं इसका बेसिक टैस्ट था तेरा बैलिस पांसो अ कि आड़ कि सरचार्ज एड़ रेट आप 10 परसेंट है ठीक है एक एक चॉटिस दूसर इसका सरचार्ज आ गया ठीक है तो एक चॉटिस दूसर पचास लेस्माजिनल रिलीफ तुमने भी माजनल निकाल है उपर लाल रंग में लिखा हुआ है देखो माइनस करो चॉट सट दोस्तों पचास है थेक है अब जो आएगा पहले निकालो उसको फिर सेस्ट उस पे निकलता है हुआ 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 है तेरा बैलेस पान सो प्लस एक चॉटिस दोस्तों पचास माइनस चॉट सट दोस्तों पचास चौदा बारा अब आप इस पे सेस्ट निकाल लिए तो थो आप इसका चार परसंट चापन पान सो फाइनल एंसर क्लियर है कि नहीं है मतलब मोटी बार समझो जब आपकी कमाई बाउंडरी से थोड़ी सी ज़्यादा है लाग दो लाग रुपया ज़्यादा है तब ही लगता है याद रखना एक स्टून बहुता है सर हम ऐसे हर एक्जाम में कैसे पता करेंगे कितना ज़्यादा है अरे लाग दो लाग टाइप का क्लोस फिगर रहेगा चार बाउंडरी है पचास दाख एक कोड़ दो कोड़ पांच कोड़ तो उससे थुआ सज़ाता रहेगा लाग दो लाग रुपया की ज़्यादा रहेगा तो समझना है यह मार्जिन रिलीफ का संब्स है तुम ऐसे कर म तुम को बोलोगे तो मैं एलजबरा से तुमको उसका बाउंडरी काल्कुलेट करके बता दूंगा बड़ी चीज नहीं है आता है ना एक्स लेके कर लो एक्स देके करेंगे सौल पुरा एक्जाक निकल किया जाएगा कितना आएगा वह पचास ताक वाले केस में एंसर आता तो जबरा से भी निकालके कर भी सकते हैं, not a big deal, bolo का मतलब marginally का क्या है अगर आप extra income कमारे हो, boundary से थोड़ा सा extra income कमा रहे हो, तो आपको extra tax इना पोड़ेगा, if the extra tax, due to surcharge and higher surcharge, is more than the extra income, then the difference will be given to you as marginal release, simple, पना कई बारना formula या थखना hard होता है और sentence ह्यात रखना English, easy. से पार्मूला से एज़ी होता है से याद रखना में फिर से बोल रहा हूं मार्जिन पर बंदिघी कमाई है मताँ पचास लाग भेंकर टैक्स आ रहा है एक्स्ट्राइक्स इफ डाट इस मोर दन दी एक्स्ट्रा इंकम तो डिफरेंस से वापको लेस हो जाएगा इतना सारा जो क्यालकुलेशन फॉर्मुला वो ग्यान लगार लग रहा है अगर एक्स्ट्रा टैक्स ज्यूए एक्स्ट्रा इंकम से ज्यादा है तो जो डिफरेंस से वापको मिल जाएगा इस मार्जिनल रिलेव क्लियर है ना चलो इसको देखने अच्छा अपना माजनलीव कितना आया है यहां पर समस्में चोंसर दोसों पचास वाद देखाए अंसर अच्छा यह लोग तो छोड़ दिये 14 बारा पांसों पर निकालके इन्होंने सैस नहीं निकाला हम लोग उस पर सैस भी निकाल लिये थे देखो हम लोग अभी एंसर आया था चौदा बारा पांस हमने उस पर सैस भी निकाल लिया तो मेकिट कंप्लीट है बुक्स बगएर हमें कई बार होता है कि एंसर थोड़ा इनकंप्लीट रहता है मुझे वह अच्छंग रगता क्योंकि एंडव देड़े जब एक्जाम में समस्का देंगे तो सैस तो जोड़ना ही पड़ेगा मेरे एक करो एक लाग कमा रहा है यह एक को से हलका सजादा है ना इसका मार्जिन लीड आए गए आएगा कुछ ना कुछ लेट्स दूट सेगा मैड़ाओ इसको कि देखे दर क्वेशन नमबर टू वही बंदा मिस्टरे 42 साल की उमर है लेकिन अब कमाई ज्यादा हो गई एक करोड़ एक लाग तो बुला है कि निकालो इसका बैड़के के अल्कुरिशन कर रहे हैं के अल्कुरिशन चिंटा किस बाद का कि क्वेशन नमबर टू वही हमारा बंदा मिस्टरे जिसकी उमर है 42 साल और इनकी टैक्जबल इंकम कितनी है एक करोड़ मैं जीरो मेरा भूजाओंगा इतना कमारा है लोग एक करोड़ एक लाग ठीक है कि अब इनकाम लोग को धुड़ा सा क्यालकुलेशन करना है कि अच्छा यहां तुम कॉंफिडेंट हो ना कि इस आदनी का पक्का ज्यादा आने वाल है ठीक है यह यह वेरी शूर ठीक है एक करोड़ कमाता तो सरचार जिसका दस परसंट था एक करोड़ एक लाग में जाने साइस का साई सीधा 15 अविए तो लेटास कैल्कुलेट तो कि टीशे बनाओ कि खाली बहुत बभले बैसिक टैक्स निकाल लेंगे हाँ ता यह यह इसका 101 लैक्स है और अगर टी यह उता हंड्ड लैक्स तो क्या था है फैले बेसिक टैक्स निकालेंगे फिर बाद में सर्चार जोड़ेंगे बेसिक एक बारा पाउंसो प्लस थार्टी परसेंट ओफ एक सो एक लाख माइनस दस लाख तुम लोग कैलकेशन बोर्ड पर दिख रहा है अच्छे सा दोगों मैं धीरे धीरे जा रहा हूं यह एकदम करते जो और बार बार प्राक्टिस करते होगे तो अच्छे से याद हो जाएगा यह तुमारे लिए मतलता ब्लेड में चला जाएगा अगा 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 इसौल करते हैं कि एक सो एक माइनस दस कितना होता है नाइंटी वन लाक्स इन्टू पॉइंट्ट इस लाग तीस हजार प्लस एक लाग बारा पॉंसो शिटी या फॉश्ट इस लाग आ रहा है अटाइस लाग बैलिस जार पॉंसो और इधर कितना आएगा यह दो इजी नब बेंटू तीस अटाइस तक अठाइस बारा पांसो अच्छार इधर कि अधर आद्मी एक करोडो कमाया होता है तो इसके सर्चार्ज 10 परसेंट लगता और यह करोड़ एक लाग कमा रहा है तो इसकी इंकम टैक्स बहेंकर जोड़ से बढ़ जाएगी इसे लिए तो निकालना पढ़ रहा है marginal leaf का मतलब क्या है margin से थोड़ा जहादा कमा रहे हैं तो अगर margin पे कमा रहे होते तो कितना टाइक्स होता और जो actual कमा रहे उस पर कितना ताक्स हो compare करके तो निकलेगा न मार्जनल इस निकलेगा इस माइनस दिस हलो माजनल बें इस माइनस डिस अभी माइनस नहीं करने दो सर चाज़ गां अंग सरचार्ज ट्राий मेर। सरचार्ज बताईए इस पे कितना आ जब 10 परसंट का एया तो ऑवर इधना एक अज़्वान आयगा हो अच्छा कर दिया ल्टा कर दिया हाँ लिए कोड़ इस कि कि पंदर्घा परसंट इथा दसपरसंट यह कि एक सो एक लाग पर सर्चाष कितना होता है 15 परसंट कि एक एक लाग फिदंधा दरा परसंट दरा प्रसंट और जिना झार और ह graham ऑन शो आटाईस ड्यालेस 500 इंक न 11 परसंटड़ से शिटी फिगर आ रहा है एक दो 4,26,375 जोड़ेंगे प्लस 28 ड्यालिस पांसो 32,68,875 और उधर तो निकलेगा 10% की रेट पे ना 281,250,282,500,30,93,750 ठीक है तो इसका एक्स्ट्रा टैक्स कितना आ रहा है 1,75,125 जबकि कमाया एक्स्ट्रा कितना ही है एक लाख एक्स्ट्रा इनकम कितना है एक लाख देर्फोर मार्जिनल लिफ कितना आएगा है आएगा हैंध़ कि ळपक्स्ट्रा इनकम कितना है एक वाखाँ जचितना हैंध़ची आएगा Хां आएगा है एक यह दैने यह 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 वाट्वाजन लीफ का माउंट अचा अभी यहां पे खतम नहीं हुआ विव्याब तो क्यल्किलिट दो फाइनल टैक्स नो हरते हैं इसका फाइल टैक्स अलगेशन फाइनल टैक्स कंप्यूटेशन पाइनल टैक्स कंप्यूटेशन बेसिक टैक्स वह तुम निकाल चुके ना उपर बेसिक टैक्स बता दो उपर कितना था अठाइस दाख बैलिस जार पांसो यह रही रहा देखो है ना तो यह आड़ कर दो अठाइस बैलिस पांसो अड़ निकाल किस्ट्ट्रेस स computer तूम च्राइशन प्रिंट्ट क सिर्टी सर्टाइ अटाइस ब्यावर्वेस अल्सो प्लस फोर तो सिक्स थी सेवन फाइव माइनस सेवेंटी फ़ेंटी फ़ेंटी फाइव इकत्यस नाइन्टी थी सेंफिफिटी आ रहा के बताओ तो मिरुकों अब एड होगा तुमारा सेस हेल्थ और एड्यूकेशन सेस अड़ एड़ एड़ पॉपस एक लग सताइस आ रहे हैं जोडने का है थार्टी वन नाइंटी थी सेवन फिफिटेंटी स्टेंटिस लाग एक्टिस जार पांस लाद इस कमिंग आउट तो बी आवर टैक्स लाइबलेटी यह याद रखोगे सब कोई भाई मेरी बास सुनों राउंडिंग और बीच में कर देम राइनलो मत कर दीओ वह लास्त में जाकी हुत ऑल लास्त में आपर कुछ आहा रहा होता तो किरता वीच में कुल होता जब टी आई होता है टोटल इंकम उसको राउंड ओफ करते हैं और फिर लास्ट में जाके सीधा जो टैक्स राउंड या तो उसको राउंड फिर बीच में मतलगा यह राउन नहीं और बैटके पुरा घरबर हो जाएगा सब को ठीक है मेरी दो बातों को अच्छे से सुनों दो बातों को मैं साइंस स्ट्रीम से था तो एसी देना तो 11-12 मेरा साइंस था इसके बाद भी मैं घर मीं यह गुए एक साथ और ऊट्वारा बाते अधिया ट्वेल्ट्व के बाद एक अर में प्रिपेर्ट कर रहा था आइगी मतलब 3 साल मैं साइस था उसके बाद में कॉपर्स मेना था प्राक्टिकल जबी अपने करते हैं कोई भी प्राक्टिकल समस्य चाहिए वह एकाउंट्स ओ कॉस्ट ओ टैक्स ओ जो भी सब्जेक्ट प्राक्टिकल कि कभी भी सॉलूशन नहीं देखने का थेकिया पेपर कॉपी पेन उठाया रगणना चालो अपने आप करो क्या होता है ना जब अपने सॉलूशन पढ़ते हैं तो उसमें जो छोटे-छोटे नुवांसस होते हैं वो दिखते नहीं हमको और जब वो करने बैठते हैं तो हम जगा-जगा अटकते हैं छोटे-छोटे समझ तो जाएगा वो देखके हैं पर सॉलूशन पढ़ेगा हां समझ गे समझ गे समझ गे पर जिस दिन उसके सामने से बुख अटा के वाइट पेपर रख देब लिक की बता वह अटक जाएगा जो चोटे-छोटे जगार पर जो नुवांसस होते हैं वो उसने क्लियर किये नहीं इसलिए फर्स टिप जो मैं दूंगा कभी भी कोई भी प्रैक्टिकल सम करो ताक के काम मत चलाओ पेपर पैन उठाओ रगड़ो एक बार रफ में करो ना वे नौट एंगी भाई फेयर में सुंदर से बनाके करो रफ में करो पर पेपर पैन पर खुद करो सॉलूशन रीड़ करके काम कर दिया मत चलाओ यह वह फस्ट बात है सेकेंड जो तुमको मैं बोलूंगा मैं साइंस्टुनेंट होके भी यह बोलने जा रहा हूं पर यह ज़रूरी है डोंट ट्राइटू डूमेंटल मैस है ठेक है एक मेंटल मास होता है न कि इस अब अपने क्यालकु सब्सक्राइब किया था स्ब्सक्राइब बहुत को सिखाया जाता है इन्टु डिवाइड डिवाइड इन्टु तक तुम कर लोगे एकदम मेंटली बैटके गंदा से गंदा फिकर ठेक है यह कोई बड़ा चीज नहीं इस जस्ट मैथर्ड वो मैथर्ड सीख गए और मैथर नहीं कर सकते कभी में मेंटल मैस करते हैं कभी हम कैल सी उससे तुमारा कॉंफिदेंश गरबढ आ जाएगा और एकजाम में तुमारे एक ब्युकुफी कि से अगर तुमने नंबर गलत गुलत लिग दिया कांट हो जाएगा तो भाई या तो इन्हां तो चैल्कुलेटर में क्योंकि उससे कॉंफिदेंस शूटेगा एक नंबर गलत ने क्या जाओ के फालतू का पूरा सम गलत हो जाएगा अभी तुम देख रहे ते सारे नंबर से फिकर से ठीक है फालतू का एक नंबर में गलबड कर दिये कुछ मेरा मांक्स पूरा शुन्य कर देंगे सब घर पर हो मेरा बेसिक टैक्स गलत आजएगा मेरा सर्चाज गलत आजएका मार्जव गलत एसेस गलत मेरा अल्टीमेट सवचाह सब तो गलत हो यह स्टेप मार्किन देगा वो तो फिल अदू देगा पांच में से मेरा को सीधा तो मिस्टेक ना करना यह चोटे से आलस में you pick up the calculator तुम तुम यह नियम बना लों कि तुम जब तक इस लाइन में पढ़ाई कर रहे हो कोई भी प्रैक्टिकल सम्स करो तो कैल सी क्याप्रेटर से करो मेंटल मैस लगाने के चेश्टा फालतू का मत करो हाँ चोटा मोटा चीज पर हर इंसार मेंटल मैस लगाई गई अब इंटू 10 परसंट करना है वह तो दिख रहे हमको एक जीरो कम करके लिख देंगे हम यह चोटा मोटा फिगर से जो आड करना है तो वो तुम करेंगे पर कोई तुम्हारी चमक देखनें वाला नहीं है महां तुम में थीन गून्टा उसको भी तीन गूंटा सबको तीन गूंटा फिपर लिए तो वहां पर घूँसको जाकर चंखा रहे हम तो मेंटल मैस किये थैं एक्जाम नों को दिखे है कि हमानी चैन्स हम लिखिए ये अख पीएस ठीक है तो तुमको एक्स्टा करेड़ देगा ऐसा कुछ नहीं होता है तो डोंट्राइट दूदाट यूफ फॉलो क्यालसी दो टिप है सम्स कभी देखने का नहीं सॉलूशन नहीं देखने का सीधा पेपर लेके खुद लिखने का रफ में लिखो कोई नहीं बोला कैसे सजा के टेबल टूबल करो पड़ाफ में लिख लो मार्जिनली को मार सरचाज को सी बीटी बैस रफ में कर लो को देखने पर राइट इडाउन उससे तुम्हारा वो जो है बैसिक टैस प्लस शर्चार्च पह सबस्ट जाल कटेबं नहीं कि ठीक से ताउस है कि पाट्चार्च कि टी पे सरचार्च किस पर शांती कि ठीडी तर सो तो मन किसलें एыт्नु आहिं डेया विट वन एब्वडेशा जहरो समझने में और इंप्रॉम्टू निकलने में स्पॉंटेनियस परकोट है समझ गए हम आज पढ़ाया है हम समझ गया सब पर वही स्पॉंटेनियस अंदर से निकलना डाट निर्स प्रैक्टिस उसी के लिए तो प्रैक्टिस ज़रूरी है अब आज तुमको मैं पढ़ा दिया यह ठेक है और भी पढ़ाऊंगा थोड़ा इसका सम्सम्स करा दूंगा पर तुम इसको छोड़ दिये उड़ जाएगा ब्रेंस से पुरा मैं बता रहा हूं यह तुमको बार बार रिवाइस करने की चीज़ है एक दाम पुरह है तुमारे मतलब अंदर आ जागा नाचुरल जैसे आज ए बी सीडी पढ़ना पड़ता है कि रोज से बोड के रिवाइस मारते हो याद हो गया तुम इतना प्राक्टिस कियो उसका कि तुम ए से लेके जड़ तक बिना कोई चीज कि तुम ताक से बोसकते हो जैसे जो छोड़ी छोड़ी चीज़ें थी ना जो बार बार लाइफ मे रिपीट होती गई वह तुम इतना बार रिवाइस कर चुकिए हो कि तुमारी एक दम वह फिंगर टूप है तुमको अगर हम लोग कोमा में भी डाल दरो कोमा से भी भार आओगे ना तो भी तुम बोल दोगे तुम भूलने वाले नहीं हो इस ट्रेंड मेमरी तुम लोग द ख्लीर रहें का वान ओटू अभी अपने उसमें चलते हो वापस से तो अभी माजन लिवका कंसर्ट किया है तो पहले तुम कंसर्ट सीख जाओगे तब मैं तुमको ऐलजब्रा सिखा सकता हूं वरना मेरे को ऐलजब्रा सिखाने में कोई इंट्रेशने बिकास ऐलजब्रा इस नोट गोई तो भी यूजब्रा मतलब लॉंग टाइम अगर तुम मार्जिन का समझ तब मैं जो बताने जा रहा हूं देख लो शौटकट एलजब्रा एकड़ा एकड़ा हूं ठीक है इधर द्यान से देखों निकाल सकते हैं सबस्ट मेरा जानने का इच्छ है यह रफ खरोर पांच खरो तो एवांट तो नो स्लाइटली कितना सर निकाल लेते हैं बैटके अरे बहुत असान है निकल जाएगा भी बहुत असान है निकल जाएगा जैसे यह लोग 51 लाक लिखे मैं जानना चाहता हूं कि अगर मानलो सर क्वेश्चन में 52 लाक्स तो क्या माजिलि के किता उपर जाने पर मार्डिव उड़ जाता है एक रेकिते है उसकी कमाई है कि 50 लाक्स प्लस एक्स मुझे यह एक सी तो निकालना है सौल करके 50 लाक्स प्लस एकस ना ओ मार्जन लीव कब लगता है इस आपले के बल when extra tax is more than extra income then when extra tax is more than extra income what is extra tax tax on 50 plus x minus tax on 50 more than extra income x वैं थोड़ा सा जबरा आ रहा है ना देखो अभी मैं पहले से तुमको वार्णिंग दे रहा हूँ मैं जबरा पहा रहा हूँ यह पढ़ना ज़रूरी नहीं है यह सेलेबस का हिस्सा नहीं है यह खाली को इश्वन का डाउट आ सकता है फूचर में इसने में बता देता हूँ ठीक है पर यह जबरा सेलेबस का इसा नहीं है तो तुमको करना नहीं करना तुम्हारी इच्छ है ठीक है तुमको अगर यह नहीं जानना है ऐसा कानवन कर लो थे ठीक है तुम्हारी बसकर के दिखा रहा हूं वेरेिव गभी आशांती माजन लीव या फ्लीपल कब कर लोगन एक्स्ट्रा टैक्स त्व नहीं वह उसको बूला के देगए000 एग्स्ट्रा इंकम सबैछ एक्ट्राटैक्स कितना होता है एक्सट्री एक्स्त्रानिक्स किय लट वाल्स टो एक है अच्छे हैं आच्छ यहां पर जो यह टैकस टेक्स दिखा हुआ है यह टैक्स टैक्स क्या है यह बशिक प्लब सर चार्च यह जो टैक्स टैक्स है इसमें भी 50 plus X पर एबा लगाते हैं ठेके हैं एक पारा पांसो प्लस 30% 30% off 50 plus X minus 10 है कि नहीं 50 plus X minus 10 50 plus X minus 10 यह पूरा फिर भाई तुम इस पर सरचार जोड़ेगा कि नहीं जोड़ेगा इस पर सरचार जोड़ेगा तो कितने का सरचार जोगा बोल 10% मैं सीरा ऐसा करूं क्या यह लिख सकता हूँ हाँ total into 110% चलेगा minus tax on 50 लाग बोल दे मेरे को एक बारा पांसो plus 30% off 50 minus 10 40 लाग 40 लाग का 30 लाग 12 लाग solve हो गया more than x equation के दोनों साइड में x हा you can bloody solve it let's solve ठेक है 1 बारा पांसो minus 1 बारा पांसो कड़ गया ठेक है इदर गौर से देखो बोल पे 30% of 50 plus x minus 10 यानि 40 plus x तो उसको break up अगर करने जाऊँगा तो ऐसा आएगा देखो 30% of 40 plus x into 110% ये ठीक है ये क्या आएगा solve करो 30% of 40 ये गांगा पूरा करते हैं ये तो ये एक बारा पांसो काटना गल्ती हुआ मेरा ये जबरा में ये भी तो एक लफ़रा है ये गलत किस लिए हुआ क्योंकि बाहर 110% multiplied था तो उसको पूरा ही solve करते हैं एक बारा पांसो एक बारा पांसो अब पहले इसको solve कर लेता है ठीक है एक लाग बारा पांसो प्लस बारा लाग प्लस पॉइंट्री एक्स इंटू 1.1 माइनस ये तो easy है 13 बारा पांसो more than x अब इसको solve रहूँ 13 बारा पांसो इंटू 1.1 इक्वल तो 14 43 750 प्लस 0.33 x माइनस 13 बारा पांसो more than x माइनस 13 बारा पांसो एक लाख इकत्तिस हजार दो सो पचास more than अच्वल पॉइंट 33 x को वहां फेक सकते हो उस तरब तो उधर क्या बचेगा पॉइंट 6 7 x तो अब x निकाल सकते हो यानि अगर x जो extra income आप कमा रहे हो वो एक लाख पंचानवे अजार आट सो पंचानवे के अंदर है तब तो margin relief आएगा लेकिन इससे ज़्यादा है तो नहीं आएगा तब ही वो लगकी बोली 52 लाख 52 लाख मतलब आप 50 तक से कितना जाता कमा रहे हो 2 लाख आपका तो 195 क्रॉस हो गया ना तो आप पे margin relief नहीं लगेगा समझ में आ रहे है तो margin relief कब तक लगेगा जब तक आपका total income 51,95,0895 है तब तक margin relief उसके बाद margin relief नहीं है यजी कैलक्यलेशन में एक्कोर के लिए कर सकता हूं मैं फ़ोंदो कोर कि इसमें ने करोंगे लोग कोपी के पीछे में कि कोपी नोट को ट्टी कुरू कोपी नोट जुनत ने जूत मूंद अब यह सब rough calculation we can do पीछे एक सेक्स ले लेके अपलू इधर देना मेरे को इसको यहां ज़ा सकता है क्या हुआ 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 नहीं होगा ना ठीक है सब ओक्या ठीक है मैं साट करूँ यह इसमें तो निकाली एक कोड़ पंचानवे लाग मैं रफ़र कर रहा हूँ ठीक है यहीं पर एक कोड़ वाले के इसमें निकालता है ठीक है तो वही मादिली प्रफर मॉटा प्रीक हो किया होगा टाक्स प्लश直 एक करोर प्लस ग्वार्ट एक करोर यह extra tax है, when extra tax is more than extra income तो extra tax कितना tax on 1 crore plus X minus tax on 1 crore more than X let's solve it tax on 1 crore plus X कितना हैगा 1 12 500 plus 30% off 1 crore को 100 lakhs दिखो plus X minus 10 lakhs यह वा basic इसका भी basic निकाल लो इस तरफ का भी 1 lakh 12 500 plus 0.3 into 100 lakhs minus 10 lakhs more than X अभी सर्चार्ज भी बागी जोड़ना ठीक है तो उसको एक बार ऐसे लिख दो plus इधर लगेगा 15% SC इधर लगेगा 10% SC मैं तुमारे साथ ही चल रहा हूं दिवे दिए ठीक है हर अबरी नहीं करूंगा इधर ने की नहीं बोलो इतना लिखा सब कोई संग संग कर रहे हैं कोई टेंशन का बात नहीं है मैं बढा रहा हूं जबरा समझ में आएगा ठीक है कोई दिक्कत नहीं है इसमें देहों कैसे लिखा टैक्स कितना होता है एक लाग बारा 500 प्लस तीस परसेंट ओफ एक करोर प्लस एक यानी सौ प्लस लाख में करतो सौ लाख प्लस एक माइनस दस लाग फिर उस पर जोड़ना कितना है 15 सरचार्च सहीं है कि नहीं रहा तुमको बता रहा हूं ये वाला दस ताख तो टी आई कितना है मेरा सो लाख प्लस एक्स माइनस दस लाख और फिर पूरे पर फंद्रा परसेंट सर्चार्ज लगया तुमको लास्ट में क्लिर है तो यह मैं डाउट तो बोल दें में बता दूंगा बोल तो तुम अठकेगा कोई भी चीज़ पर तो हमको बोल ने ऊपर वाले का क्याल्कॉइशन गरबड येल्लो वाले का क्याल्कॉइशन ज्यादा टफ है विकोस में एक्स इंवार्ड है और कुछ नहीं सॉल्फ करते हैं एक बारा पांशो प्लस अंदर में तो को सौलाख मैनेस दस लाख नब्बे लाख नब्य लाख इंटू 30 परस 27 लाख प्लस एक बारा पांशो 28 लाख 12,500 इंटू 1.15 एक्वल टू 32,034,375 यही आ रहे है प्लस 0.3 इंटू 1.15 0.345 एक्स वाट दस फिगर अब उदर का निकाल ले जान शलो सो लाख मैनेस दस लाख नब्य लाख नब्य लाख नब्य लाख इंटू 30 परसंट 27 लाख 27 लाख प्लस अथाईस बारा पांशो इंटू 10 परसंट सरशार्ज 30 लाख 93,750 37 लाख नब्यू 174 लाख परस्वप बाताству 30 लाख 6 लाख 29 लाख 29 लाख 31 ke берाiantly कर दो दो लाख 14,000 मतलब कोई बंदा अगर एक करोड़ो के उपर 2,00,000 जाता है एक करोड़ो दो लाख, 14,000 695, वहां तक मार्जन रिलीफ है अगर वो एक करोड़ पंदरा है एक करोड़ो दो लाख, 15,000 कमा ले है खत्ब मार्जन रिलीफ का कॉंसेट ठेके ना मतलब अगर आप एक कोड़ के ऊपर कितना कमा होगे दो लाग चौदा जाद तब तक तो मार्जिनलीव दो लाग चौदा से ज्यादा कमा लिए तो मार्जिनलीव कॉंसेप उड़े जाएगा जब एक पॉंट अच्छा हरे का इंसर थोड़ा लग लगाएगा पचास लाग के केस में बाउंडरी क्या था इपने उपर सॉल्फ किया था नहीं पचास लाग में देखो क्या था कि 1.95 के लिए सॉल्फ करें तो क्या रहा है जो क्या रहा है जो कोड़ चौदा थोड़ा साओं करो करो के थोड़ा सा और ज़्यादा आएगा पांश में तो तो ढॉटहा सा और ज़्यादा आएगा रफली बोसकते हैं दो-तीन लाग रुप्या कि रफली वो सकते हैं दो तीन लाख रुपया तक मार्जिन लिफ आएगा उसका मार्जिन लिफ नहीं आएगा तक आइडिया होगी है ना और बुक में जो समस्था वो तो बहुत ही सिंपल था उसमें तो एक एक लाख बढ़ाया था खाली एक वन लाख एक करोड़ एक लाख दो तीन लाख तक जाते हो तो मार्जिन लिफ उसका मार्जिन लिफ नहीं है अच्छा डूआ नीड तो रिमेंबर दिस फिगर नो थे क्या आइएटी का प्रपर नहीं चल रहा है ठेक है कि एम सी क्यों में डालके पूछ लेगा मेरे को बोलेगा सॉल्व करो हलागी एम सी क पूबर जाएं तभी आइडिया होगा मार्जिनलीफ का क्या है ओफ यह क्लोस कर रहा है इसको होगी है तो हम लोगों का मार्जिनलीफ का कॉंसेट इस क्लिर ना ओ यह दा देखो यहां से बुक से चालू किये थे ना सर्चार्ज वगेरा अब यह दा मार्जिनल रिलीफ इक्वल्टू एक्स्ट्राट पैक्स माइनस एक्स्ट्रा निकम अब यह लोग एक ही चीज़ को चार बार लिख के दिये हैं इधर देखो यह वाला पचास लाग के लिए यह एक कोड़ के लिए यह दो कोड़ के लिए और यह पांच कोड़ के लिए थे एक ही बात बार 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 बोला है पड़ो चलो इंगलिश marginal relief is available in case of persons having a total income exceeding 50 लाग that is total amount of income tax payable together with surcharge on such income should not exceed the amount of income tax payable on total income of 50 लाग by more than the amount of income that exceeds 50 English obviously section में जब लिखा जागा sentence तो ऐसी बनेगा पर ऐसा sentence बोलन और याद करना मुश्किल है सिंपल सी बात है हम boundary से थोड़ा सा ज्यादा कमा रहें तो उसकी वज़ी से मेरा tax बहुत ज्यादा बढ़ रहा है so the extra tax that I am paying should not be more than the extra income as simple as that if the extra tax is more than the extra income then the difference से वो मेरे को less करने को मिलेगा known as marginal relief we are okay with this यही लाइन बार बार रिपीड के एक कोड़ दो कोड़ पांच को दस कोड़ के लिए और बाकिए सेसी के लिए भी अभी अपना मार्जिन लिफ का टॉपिक और सरचाज का टॉपिक खतम होता है clear रही है अब हम लोग आ रहे हैं इसमें health and education says कितना health and education says देखो इदर लिखो चार परसेंट किस लिए भारत सरकार का commitment है तो प्रोवाइड quality health services quality basic education and secondary and higher education अमेरिका जैसे देश में private schools बहुत नहेंगे होते हम लोग सब private school से पढ़ा हुआ हम लोग सब में से कोई भी यहां नहीं होगा अमेरिका जैसे कंट्री में education free basic education क्योंकि वहां पर private schools अतीम हेंगे मैं तुमको नहीं बताता हूं तुम अगर 12 के बाद America चले गाए इस ना तो तुमारे जो ग्राइजवेशन का पैसा होता ना चार साल का चार साल का ग्राजवेशन होता है चार साल का ग्राजवेशन का 1 करोड़ चार साल का एक करोड और यहां पर तुम अपना कैलकुलेट करो बैठके तेक है कितना आएगा चार साल का तुम जस्सोच लो कितना महंगा है एजुकेशन यहां पर पूरे चारपन साल का मिला कि आई थिंक पांच लाग रुपया कुछ आना चाहिए उससे बेसी नहीं आएग ठीक है उसको लेके बोल रहा हूं पांच लाग और वहां पर जाओगे एक करोड जस्ट आइक डाट इतना महंगा है तो वहां बेसी एजुकेशन फ्री है हमारे देश में यह आने में समय लगेगा ठीक है डेली गावर्मेंट में जो आम आदमी पार्टी वो प्रॉमिस तो बहुत कर रही है कि उन्होंने बेसी के जीकेशन एक फ्री एज्जुकेशन का जो इंफ्रस्क्ट्र्षर है वग्यरा बहुत बढ़ा दिया पर बाकी स्टेट्स में फैलने में और पूरें इंडिया में ओवर्ल बेसी किजिशन फ्री होने में थ्रणा टाइम लगेगा तो इसलिए चारव परसेंट सेस कलेक्ट किया जा रहा है सेसिस क्यालकुलेटिटिड ओन टैक्स प्लस सर्चार्ज माइनस मार्जिनल रिलीफ उस पर सेस्ट निकलता है लाउस्ट मेरना अच्छा यह रागव है रागव 26 साल का इंडिया में रहता है टोटल इंकम कितना चार चाल जर कितना हैगा सो सिंपल था फाइफ परसेंट ओफ फर्स्ट राइल अपर नेल फिर डाइला की उपर चार चालिस कितना होता है एक लाग नबभे जार है ना 4-4 एक नबभे 5 परसेंट ओफ एक नबभे 5 परसेंट अपने शॉल्फ करेंगे कि मालूम है लिखाओ वह वांपका कितना है गाइगा 9500 अब रिवेट होगा इसका अचारी वेट कितना होता है बोलो मेरे को रिवेट होता है कि लोवर और हाँ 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 है टैक्स और 12 पांसो अच्छा इस बंदे का टैक्स कितना आ रहे है नौजार पांसो तो यह कितना है गाइगा नौजार पांसो ओविस थी आंसर माइनस में तो आएगा निकी गॉर्मेंट जेव से निकाल के बैसा देगी तो अल्टिमिट लाइबिट है इसका नेल यह रिवेट तुम लो पहली करके फेग चुक है कि मल्टी चॉइस कुष्टिन प्रेला कि मल्टी जोइस लेट जोगी जोइस second domestic company मतलब इंडियन कंपनी and a foreign company which has made arrangements for declaration and payment of dividend in India the rates of income tax are mentioned in so no normal rates count the Finance Act में और special rates count the income tax act में तो देखो दोनों जहां पर हो बोथ income tax act and finance act finance act में होता है कि नॉर्मल रेट्स और income tax act में होता है कि इस पैशल रेट्स थे उपर करों क्वेशन अमबर फोर दसर्चार्ज अप्लिकेबल इन दे केस अफ न इंडिविज्वल इस अच्छा सर्चार्ज की रेट तो चार है दस पंदरा पचीस और सैंतिस यहां देखो कौन सा लगया लेट उस रीड़ फस्ट दस परसंट ऑफ टाक्स इफ इनकम एक्सीड़ पचास लाग बट डजाशन ऑट एक करोड तो पचास अपसे कोड़ की वीछिए दस परसंट सही लग रहा है हाँ सेकेंड दस परसंट ऑफ टाक्स इफ इनकम एक सीड़ एक करोड रॉइं रॉँह एक कोड़ एक कि दना लगता है 15 परसंट तो यह त मैं एंसी हो तहीं है कि सब्सक्राइब ने लिए अब है कि सब्सक्राइब मैं आरहा है मिल्टीछ नेट आपके साव में अभी तुलास में ऐसे मंधू करा ही रहूं बादना रखिताब भी दें और थेका सब कुछ देखो यह नहीं हो सकता कि पूरा का पूरा टैक्स पढ़ाते वक्ति एमसी क्यों चालू कर देने तो समस्ट मेरा बब करेगा कि मेरे को तो पूरा ही आना पड़ेगा समस्ट भाई अगर तुम आलविदा कर दिया तो लास्ट में जब कभी टैक्स लाइबिल्टी ज हाई लाकी है वह साथ का है असी का है एक सासी का हमको मतलब नहीं है उसका डहाई लाकी रहेगा है कि हो रहा है कि नहीं हो रहा है छे अभी तुम से नहीं हो सकता साथ नहीं हो सकता आठ भी नहीं हो सकता नौ भी नहीं हो सकता है दस है वी कैन डू अटिशल जुरिडिकल पर है वो है इंडिविज्वल से मैच करता है कि ने इमको बताओ यही तो सोचने वाली बात है यहीं पर दिमाग लगाना है क्योंकि एक्जाम में बिचारा ऐसे हो जागा शौक्ड उसको इंडिविज्वल का याद है एजबी का मालूम नहीं भूला हुआ है तो याद रखो लोपी बीओ आई एजए पी इन चारों का सेम होता है तो बात करता है कितने का वहीं अच्छा पर इसको रिबेट है रिबेट सिर्फ इंडिविज्वल को है इसका चार लाग दस जा रहे है पांच लाग से कम है बटनो रिबेट है नो रिबेट और सर्चार्ज भी नहीं हो सकता दुकर सर्चार्ज तो पचास तक यह ऊपर होता है अच्छा इनका टैक्स कितना आएगा बता देते हैं पॉर फॉर्स्ट धाई लाग है निल है पॉर नेक्स्ट धाई लाग से कितना उपर रही है एक लाक सांड़ हजार पांच परसेंट का रेट लगेगा आठ जाद रुपे आएगा है अब मैं से पूछा क्या था पड़ो तो दा इंकम टैक्स पेवल इस आठ अचार एंड सर्चार्ज पेवल इस निल क्या एंसरा रहा है फाइनल आठ जार पर टैक्स पेवल सर्चार्ज निल दास्दी एंसर है ओके ना क्वेश्चन में ओविस्टी सैस वगेरा नहीं है यह तो सैस भी हम लोग निकाल सकते थे इस पर चार परसंट का सर्चार्ज है नी डिवेट है नी तो सीधा आप इसमें जोड़ो कि कि तीन तूबीश रुपे आएगा तो अपर कि तीन सुबीस पूप्शन में भी नहीं और जारी चाहिए उनको कि 11 अभी नहीं हो सकता है Hob monstrousen II cinnamy Reggie सुनो उना income второй previous year में लेकिन assessment होता है assessment year में यह सीखते हैं अपने प्रिए सिर्मर dignitas Land 令 में लेकिन पांच ऐसा di finishes जब भागने वाले होते हो जब previous एर में कमाते हो और previous year में he assessment भी होता है उसकी कितने cases लिए 5 basis जैन किया बूला था मैंने कि अगे स्लेप तिन है बेड बोलो एक ये करके नंबर वन है तुम लोगो लिखना भी चेना एक लिखो बाजू में मैं अपना प्रक्टिस कर रहा हूं क्या शेपिंग बिजनस ओफ इंडियन कंपनी की नॉन रेसिडेंट नॉन रेसिडेंट क्योंकि आएगा यहां पर पैसेंजर कार को लोड अनलोड करके भाग जाएगा नॉन रेसिडेंट इंडियन शेपिंग कंपनी तुमको दिक्कत नहीं है ल्ड़ लेविंघ इंडिया थितनों नॉन अवितर रतन इंडियन बाग तीन फ्यूं पीप पतिकूलर वें आप व्याएजिव ऑन फिर पर पतिकूलर में विन आप ब्यूए एजब न वेन आडिकूलर वेंड़ आफ कि एक सब्सक्राइब टी सारा प्रॉपर्टी संपत्री ट्रांसर कर रहा है तक ही बोले का मेरा मैं तुमको बताता है यह बहुत पुरानी न्यूज है दस साल लोगें के इस नियूज को ठेक है ऐसे तुम मैं टीवी देखता है नहीं अचानक से दिन न्यूज दिखा रहा था कि और तुमको बहुत है एक चार्टर अकाउंटन यह नहीं शरकत कर रहा था ठेक है मीडिया वाले कवर करें थे चार्टर अकाउंटन को नोटिस आ गया कि आपका 25 रुपया का टैस्टाइबिटी डूए पे कीजिए तो वह चार्टर क्या किया सब्सक्राइब जाके सब्स अब खोल यह लाप्तॉप भी नहीं पेपर पेंट खोले घंप रहता है मेरा तो कुछ है नहीं जीवन में इसाड़क काम करता हूं मैं पस कहां से पैसा है का मैं 25 राका टैक्स कहां से दूं इंकम टैक्स वाला गधा था आगया आपको 25 राका ऐसे नूरे स्वेस दिया ड्र कि मतब इतना ड्रामा लाया कहां से वो अपने बॉडी में में को समय में नहीं आता सिए का कोर्स किया था कि एक्टिंग का कोर्स किया था मालूम नहीं इन सब तरका ड्राम करना बहुत दिफिकल होता है है पाई नंबर बीडी बिजनस डिसकंटिनूड कि कि अधर यह कुछन वंटू थी खतम एंशी की थोड़े बाग की और कराना अब मैं एक बार पीछे चलता हूं तुमको पिछले दिंका सब दिखाते हो दो को कि अधर लुकर्ट बोर्ड क्यालक्लेशन ओफ टैक्स ताविल्टी सबसे पहले किया निकालते हैं तुम बेसिक टैक्स निगाला सिग्गिया इंडिविजूल का लॉंग फॉर्मूला शॉर्ट फॉर्मूला तुरिक एर सरचार्ज और लेस रिए सरचार्ज कब लगता कि जैंठान के नीच और पाँच लाग से पचास तकि बीच में खूछा नहीं यह देखो गया दियाए जीरो से पांच लाख रिवेट पास पचास नतिंग कर से उपर फिर अब देखो क्या लिखा यह तेखो तो गड़े सां मने क्या लिखा दया अदेग को गया तो वो समके से समझ गए ना जब 50 लाख एक कोड़ दो कोड़ पांच कोड़ के थोड़ा सा उपर होता है तब ही माजन रिलीफ लेस होता है क्योंकि एक्सिट्र टाग्स शड्नाट बीमोर दैन एक्सिट्रा इंकम अब जड़ा सबसीख मारें उसकी लिएए एक्स्ट्रा टाक्स अपी ज्यादा नहीं होनाच चिटो माइनस कर दिया जाएगा और फिर लास्ट में दोनों को जोड़ की क्या मिल रहे है सर्चार्ज अभी एकलिय इन शुण हैं पर लास्ट पर जोड़ों सेंज एड़ जलतने गडिश्ट सब्साइब लेको तुमको दो चारत सवाल पूसता हूं गहुँ वह बीसिक टैक्स किसमें निकलता है औंटी एई ठेक है सरचार्ज किसमें निकलता है on basic tax marginally फिस पर निकलता है basic tax plus sercharge says किस पर निकलता है basic tax plus sercharge minus marginal relief yes sequence sequentially अपने को करना है solve okay हमेशा अब ही done हो गया आज बाज जिस सर्चार्ज रिलीव अगरा पढ़ा के finally individual का tax computation clear हो गया individual का बाकी लोग बचे है ना उनका भी चलो देख लेते हैं पर उनका इजी है ठीक है उनका टाफ नहीं है कि यह रहा हूं देखो एक एक चीज करके बढ़ते जाएंगे भी कि कि अच्छा कि सबस्क्राइब रीट्स ओफ इंकम टैक्स ओके हमारा सेस्मेंट यह रहे 20 21 नॉर्मल रीट्स कहां मिलेगा आपको फिनांस है और यह क्या ना मैं सब्सक्राइब इंकम टैक्स साइट यह रहाँ स्लाब रीट फॉर बोड़ पर दिख रहा है सबको ठीक है इंडिवेजिवल एच्व एओपी ब्योवाई एजपी इन सबके लिए इंडिविजिवल और यह बाकी अलग परसने सबका से में क्यों एक रिबेट होगे सुपर सीनियर के केस में बेसिक एक्जम्शन लिमिट पांच लाग अच्छा आपकी उमर हम लोग प्रीविएस यहर में देखते हैं लेकिन सीनियर और सुपर सीनों के एडवांटेज है अगर प्रीविएस यह खतम होने के बाद अगले दिन फर्स अप्रेल को उसका बड़ भी चालू तो वहता है कि कोई बात नहीं ऐसे तो उमर प्रीविएस यह में देखते हैं लेकिन अगर आप प्रीविएस यह खतम होने कि जस्ट बाद अगले दिन फर्स अप्रेल को साथ साल के वह तो आपको उस साल बेनिफिट मिल जाएगा वैसे सूपर सीनियर को भी है अ अब आया नया चीज अब बहुत सिंपल है अब हम लोगों ज्यादा मैस वगेर ने तम सिंपल साथ तरह के परसंटे हैं कितने परसंटे वही कि साथ तरह के परसंटे चार कवर हो चुका इंडिविज्व एच्ट्रा सीखर है को ऑपरेटिव सोसाइटी को ऑपरेटिव सोसाइटी होता तो एओपी है पर उसका रेट्स अलग है तो अभी चार सीखना वाग्तिया हम लोगों को ठीके चार तो कौन से चार सीखना वाक्तिया है और में लेलपी कांपनी लोकल अथोरिटी को ऑपरेटिव सोसाइटी सबसे इसमें जो गोबर टाइप कहना वह को ऊपरेटिव सोसाइटी का है तुम बोलो कि क्या मजाग चल रहा था ठीक है पर मजाग मैंने थोड़ना किया सरकार ने किया कि फ़र में लिपी का रेट सिंपल एक दंबला कोई स्लाइब नहीं सीधा 30 परसेंट है तो अभी सुनो मैं सिधारत अगरवाल मिस्टर सिधारत अगरवाल मेरा सिधारत अभिकास क्लासे लन भी कि इसको कुछ नहीं है कितना बॉस इसका 30 परसेंट सीधा 30 परसेंट सीधा 30 अभासलाइब में ठीक लोकल अथोरिटी लोग फॉर्टी कितना है है थीस परसंट मुनिस्पाल्टी थीस परसंट को अपरेटुस सुसाइटी में थोड़ा बत्तमीजी कर दिया है लो बोला निल तो है नहीं तुम लोगा कुछ भी दर जो बेसिक एक्जिंप्शन अगर को अपरेटुसरी दस हजार रुप्या तक कमाएगा खाली तो टेन परस था था संट क्या त्यां दर्कार था व अप्या दरकार था तीस जरुक्त था रुप्या धिसरी तीजार ऊट्टीगो मतब करते ही नहीं है तीस ज़र पर दस ज़र पर कुछ होता हैगा सीदा बोल देते हैं अब यह दे को solve कैसे हो रहा है इस वेरी सिंपल for first 10,000 for first 10,000 10% second 10,000 20% after that 30% अब इसी को shortcut formula में convert करके लिखा हुए कि दस परसेंट ऑफ टी ऐई मैं सेक्रेंड पर कितना है तो पहले दस परसेंट ऑफ दस जार एक हजार रुपया कि प्लस ट्वेंटी परसेंट ओफ टी अई माइनस था सब्सक्राइब कि अरे जैसे स्लाब वहानी बनाया थे कि इंडिविजिल में वैसी तो बन रहा है शौटकट फॉर्मला में तो ऊपर वाला माउंट के जुड़ता जाता है न है थे क्या है तो पहले दस जार के उपर टैन पर संट हजार रुपया फिर नेक्स टैन थाउजन पे ट्वेंटी प कि वैसा ही स्लाब है पूरा पस रेट्स बहुत ही कम अब बेसिक एग्जेंशन निल तो है नहीं दस जार पर भी टैन पर संट है दस के ऊपर बीस फिर तीस परसंट यह को अपरेटिव का रेट्स हुआ ओके ना ओके ऊपर करें कॉम्पनी में देखो क्या बावन्डर को कि प्रीवियस यह उननिस बीस नहीं है कि हाँ और यहीं रहेगा इस नौर प्रिंटिंग मिस्टेक माख करो कि प्रीवियस यह याद रहे एक दम बहुत इंपॉर्टन है प्रीवियस यह सतरा अठारा में अगर उसका ग्रॉस रिसिट्स यह टर्ण ओवर चार सो क्रोड के अंदर था तब उस पर सिर्फ 25 परसंट का स्लाइब है यह सरकार का एक बहुत अच्छा कदम है कंपनियों को प्रोसाहन देने का पर इन पर सरचार ज्यादा होता है अगर टर्ण ओवर टी आई नहीं है अगर तो नोटी आई टोटल टर्न अवर और ज्रॉस रिसिट्स टी आई का तो बता बता है टैक्शिवल इंकम टोटल इंकम वह नहीं क्या लिखा है टन ओवर और ग्रॉस इस इस तरह टारा इस विदिन चार सो क्रोर तो असेस्मेंट यह 20-21 में टैक्स रेट कितना कि यहां आपको प्रीवेस यह उन्निस बीस का टरन ओवर नहीं देखना है किसका देखना है सतरह ठारा का यहीं नहीं है मैं कि अधिक है यह इंकम टैक्स साइड से उठाया हुआ है यह बाद देखाता हूं तुमको मैं कि इस जो दो दिन में लोग मिलें हैं साइड शेंश खर दिया है लो आई कि अभी आँ आऊ यह लोग दो दिन मुले ने साइड शेंश कर दिया है लो दो कि यह दिसक्स करूंगा बाद में एक चीज तुम लोगों शो करनी थी हम लोगों बोलते हैं अगरी कल्चरल इंकम एक्जेंट है तो यह देखो बेंगॉल गवर्मेंट गाए है ठेक है बेंगॉल गवर्मेंट लेती है टैक्स पड़ो क्या लिखा उपर एकर इंकम पे टैक् सब्सक्राइब रिखो फेलो उपर तुम पोर्ट टे रेक्रीत आप अगरी कल्चरल इंकम पास फाइन सब्सक्राइब की था टॉक्यल गवर्मेंट था लटीचिंट लेते हैं यह यहां पर एकों तीन नम्बर परो जया लिखा बेंगॉल एक्री कल्चरल इंकम टैक्स आक 1944 फोर है बार्ट टू दवोख इधर बुलो हुआ है यह इसी तरह से पुरा स्ट्रॉक्चर बनाया गया है कि आपको प्रीविएस यह सब्राइब का देखना आपको निस बीस का नहीं देखना है ठीक है यह क्लियर है पचीस परसंट तीस परसंट अच्छा फॉरन यह domestic कंपनी के लिए चालीज परसंट डॉमेस्टिक कंपनी के लिए रेट है पचीस या फिर तीस पॉरन कंपनी के लिए रेट क्या है चालीस पॉरन कंपनी में एक 50% का भी रेट पहले हुआ करता था वो हड़ गया तो यह जो हावेवर दिख रहे हो ना इतना बड़ा सारा पैरागराफ ठीक मेरे सर के ऊपर हाव कंपनी का कितना चालीस यह तो स्पेशल रेट से मने बताया था स्पेशल अभी नियुका बाद में पढ़ाऊंगा स्पेशल रेट इस ओन स्पेशल इंकम इट विल बी कवर्ड लेटर यह लिखाया था ना ठीक है ऊपर चल रहा है अच्छार्ज रिबेट अच्छा सर्चार्ज के रेट देखा आप अलग अलग है अधिक है सबसे पहले इधर लल पी फर्म लोकल अथोरेटी को अपरेटिव इनका अगर एक करोड से बेसी है तो सर्चार्ज का रेट कितना है बारा परसंट सीधा एक कोड की वर बारा परसंट डॉमेस्टिक कंपनी के केस में ब्रेक अप देखो एक करोड से दस कोड़ है तो साथ परसंट दस कोड से जादा है तो बारा परसंट वैसे फॉरन कंपनी एक को से दस कोड है तो दो परसंट अचा फॉरन कंपनी का सर्चार्ज कम है क्योंकि उनका टैक्स जा रहा है ना चालीस परसंट है तो इसलों को सर्चार्ज कर दिया दो परसंट और दस कोड की ओप कम आता है और फाइनल लेवल में कमपनी सब्सक्राइब ठीक है पर याद तो तुम को रखना पड़े गई ओके इवाद देखके फर में लेपी का कितना है कि बारा परसेंट कमपनी के केस में दो रेट ना क्या रेट बोलो सेवन परसेंट ट्वेल परसेंट फॉरन कम निगा टू परसेंट पाइक परसेंट अच्छा फर्म लेल पी को आपरेटिव और लोकल अथोरेटी में कितना इंकम की ओपर सर्चार्ज रखता है एक करो एक को पर है तो बारा प्रसेंट सर्चार्ज और लिए ड्मेसटेंट कमपनी एक पंसे दसकोड की बीश मिका तैया है यह तो सरचार्ज कितना है सैवन परसेंट दसको क्योंपर है तो 12 कुछ फॉरन कंपनी अगर एक कॉर सार्च की बीश में दो लस्कोड के बाए तो अ प् सब कि इस पें से कुछ था जो भी हम लोग नहीं कर पाया आप कर लेंगे अचाहिए देखो यह जैसे इन इंडिविज्वास के किसमें मार्जिनलीफ का सब्सक्राना इग्जैक्ली इनको भी मार्जिनल रिलीफ है इनका मार्जिनलीफ का दो ही तो ब्रैकेट है बाउनरी दो यह क्यों दसख़़ तो एक को जरा से उपर है दस को की जरा से उपर है तो इप देट्स टाक्स समोह दने एक्स्टरा इंकम देंडर दिफेरेंस देविल गेटर स्मार्जिनल रिलीफ यही बात इनके लिए भी बोला ओडेखो लिए इनके लीक करोड का स्लैब है हो कि दो Domestic company में भी डाला है, marginal relief, वही दो, एक करोड, दस करोड, foreign company में भी, एक करोड, दस करोड. question, explain the concept of marginal relief, when the income of an assessee is slightly more than the margin due to which he has to pay surcharge or at a higher rate surcharge, then he gets margin relief to the extent of the extra tax exceeds the extra income. जो मैंने marginally पढ़ाते था, शुरू में दो-तीन लाइन लिखाई थी ना, वही, that is marginal relief, और फिर तुम लोग मार्जनलीव का थोड़ा सा, some example solve करके दिखा सकते हो, health and education says 6%, यह question हो गया, multi choice में आओ, क्या बचा हो है देखो, domestic company, अगर उसका previous यह 17-18 में 251 करोड है, मतलब 400 कोड से कम है, तो rate कितना होगा, 25%, साथ नमबर, सर्चार्ज का rate पुछा ध्यान से, domestic company, domestic company का सर्चार्ज का rate क्या बोलो, 7%, अथवा, 12%, देखो, जहां पे 7 और 12 है, वही answer है, ठेक है न, आड़ा दो, फिर सर्चार्ज applicable होना, foreign company, 2%, 5%, ढूंडो 2 और 5, ठेक है, उपर करें, तीन नौ नमबर, rate of tax on a firm, firm, firm पे कितना होता है, firm, LLP, local authority पे 30%, cooperative पे 10-20,000 का slab है, ठेक है, उपर करें, question number 11, surcharge applicable in case of a firm is 12 पस्ट, एक ही answer है, ठेक है, next, सारे question से खतम हो गए, अब एक बार, पीछे जाएंगे हम लोग, यह खतम हो गया ना, यह बारे पीशे देया रहा हूँ, यहां से मेरा स्टार्ट हुआ था discussion, है कि नहीं, यह हम स्टार्टिंग पर आते हैं, अभी तक तुम लोग को रेसिदेंश स्टेट यह स्टेप नमर बन दिख रहे हैं क्या है, रेसिदेंशियल स्टेटस, यह भी पढ़ा है नहीं, यह पढ़ाऊंगा बाद में, स्टेप 2-3 हो गया, स्टेप 2 क्या था, क्लासिफिकेशन आफ इंकम अंडर 5 हैड्स, वाट अफाइड्स, सालरी, एच पी, पीजी बीपी, क्यापिटल गेन, अधर सोर्सेज, ठीक है, इसका सेक्शन का रेंज बोल सकते हैं, हाँ, सालरी का, पंदरा से लेके, सतारा, सतरा, एच पी का, बाइस से, सताइस, बीजी बीपी का, अठाइस से, 44, D, 44, D, फिर कैपल गेंस का, 45 से, 55, A, फिर अधर सोर्स का, 56 से, लेके, 59, तीन नमबर, कंप्यूटेशन आफ इंकम अंडर इच हैड, पांच वेड में अलग अलग इंकम क्या अलोक्रेशन करना पड़ेगा, वो तो जब पांच हैड का चैप्टर में जाएंगे तब सिखेंगे, चार नमबर, क्लब इंपांच नमबर, सेट आफ यह बात में आएगा, एक सेपरेट चैप्टर है, छे नमबर, कम्पूटेशन ओफ, जी टी आए, हो चुका, साथ नमबर, डिदक्शन फॉम जी टी आए, अन्र चैप्टर सिक्स ए, आथ नमबर, कम्पूटेशन ओफ, टी आए, एं लास्ट क्या है, कम्पूटेशन ओटाइक्स लाइबल्टी, सीख चुक्या, ठेक्या, ऊपर करूं मा, ये नमबर स्टेप, मैं आओ, पेज फाइव, बात करें भई, आफ्टर ओल स्टेप्स अप्लाइव डबाव दा सैसी वोड अराइव एट अमाउंट अव नेट टैक्स पेएबल, अर्डाइव डडिय करनी किड़ अलग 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 असेशी शचाण पेएबल, अनिक्स अन अठाइव न और इटाइव ऑल शक एच्एव, अन खितंग टैक्स पेएबल बात सैसे अएब अमांट ताइव अ लैक्स पेएबल, लग अलग तरकी होती है जो मैं बाद में सिखाऊंगा सिमिलर्ली इफ एनी रिफंड इस ड्यू असेशी विल गेट रीफंड रीफंड ना बहुत लटका के आता है आजकल बहुत लेट से आता है मतलब यू ज़स्ट कीप उन वेटिंग कब आएगा कब आएगा रिफंड तो है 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 यह सब हो चुका के डेफिनीशन स्थे कुछ है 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 में रिफिनेशन सार्ए हम लोग के हो गए दो चोड़ा हुआा ता जिसको मैंने बूला है मैं बात में कराऊंगा है कि यह देखो इदर जर ठीनमबर साथ नमबर कि देफिनिशन छे नंबर और साथ नंबर पहुंचा मैं बोला थे बाद में करा हूंगा वो बाद आ जा गया है कि मैक्सिमम मार्जिनल रेट एक बार मैक्सिम मार्जिनल रेट एक बार क्यालकिट करके दिखाएंगे पड़ो मैक्सिमम मार्जिनल रेट मेंस देट आफ इंकम टैक्स इंकलूदिंग सर्चार्ज एप्लीकेबल इन रिलेशन तो थे हाइस स्लाब आफ इंकम इन केस ओफ एन इंडिविज्वल एओपी बीओ आई एस मेंशन इन फिनांग सेक्ट तब हम लोग अपना एक बार निकाल के देखेंगे मैक्सिम मार्जिनल रेट कितना आ रहा है ठेक है कॉपी मैक्सिमम मार्जिनल रेट ओफ टैक्स और इंडिविज्वल एक असेसी है बहुत हाई स्लाब में हो एक असेसी है बहुत हाई स्लाब में है पंदरा करोड पुनीत तो उसका टैक्स लाइबिल्टी कितना आ रहा है हाईस स्लाब थरी परसेंट एक बार वो शुरू का जो उसको ढाई लाग वगेरा का मिलेगा ना बेनेफिट वो तो फायदा रखेंगा यह नहीं तुम सोचा ना कोई आदनी पंदरा कोड बीस कोड कमा इसके बाद सब्सक्राइब है तो उसका तो मार्जन लीव भी नहीं है तो उसके बाद सीधा उसके बाद उसको क्या देना पर परसेंट तो अब एक बार इसको थोड़ा सा क्याल्क्लेट करते हैं ठीक है थर्टी परसेंट यह उसका हाइस लाइट है इसमें सर्चार्च लगेगा तो 37 परसेंट तो इंटू बन पॉइंट थ्री सेवन है कि है कि नहीं अरे थर्टी परसेंट के टैक्स की उपर अगर आप थर्ट तो इस ठीक है बोलोगो तो वैसे लेकर लिखा तो एक जटके में वह भी हो जाएगा पर यह इस इत्म फास्ट हो रहा है अच्छा उस पर आपको चार परसेंसे सर्जोड ना इंटू एंटू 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 पॉइंटू एंटू निकाल लेते हैं कि तो सोच लो पुनीद जैसा आदमी तुम्हारे सामने आ जाएगा 15-20 कोड़ वाला और तुम से बुछेगा भाई मेरा टैक्स कितना है उसको इतना समझाना मत सीदा बोलना 42.744 परसेंट आपका टैक्स रेट है ठीक है मतब तुम समझ रहे हैं वह 100 रुप्या कमार है वह पादमी पुनीद तो उसका 42 मतब 42.7 रुपीज तो गवर्मेंट ऐसे उड़ा देगा जीस्टी वह अलग देता है ठीक है कितना भेंक कर इसको बहुत है मैक्सिमम मार्जिनल डेट आप टैक्स एक लिए रहे कि नहीं है वहां दिख लेता है चलो 30 परसेंट के उपर 1.37 1.04 क्या आया था अपना 42 पॉइंट कि यह हुआ मैक्सिमम रेट अच्छा अब देखो उसके बाद नीचे क्या लिखा है पता हूं मेरे को है डरेज यरेट अवरेज इंद अलग होता है मैक्सिमम तो सब को मालommes कि यह ंच्वारश मेरा तुम्हारा सबक correspondence वब्रेज डिट का मतलब क्या होता है मेरे को स्लाइब है सब उस एक विक्थी 15r1 अख R.C. अचलो अपकि सिंपल एक्जांब टोटल टाक्स लाइबिलिटी जितना भी उस बंदेगा डिवाइड़ भाई टोटल इंकम इन्टु सो परसंट जैसे मैं एक एक्जामपल लेता हूं एक जान्पल लेता हूं एक इसका अलग अलग आंसर नहीं कि मैं लिखा दूँर 943 से सब्भी करा अलग लगा गाने का दूब मनोज का टी याई यह 12 लाख रुपया तो इसका टैक्स बोल दो यार फट से तुम्हें रुको एक लाख बारा पांज सो प्लस 30 परसेंट ओफ 12 लाख मैंस 10 लाख करेक्ट बोला मैंने शौटकर फॉर्मुला 12 लाख मैंने जलता कितना होता है दो लाख दो लाख का तीस परसेंट साढ़ जार जोड़ो साढ़ जार एक बहत्तर क्या एक बहत्तर पांसो तो अब इस बंदे का आवरेज डेट निकालो तुझे रहा आवरेज टाक्स रेट ओफ मनोज इक वल टू एक बहत्तर पांसो बाई टैक्जबल इंकम कितना है बारा लाख इंटू सो चोदा रहे क्या है तो मनोज का चौदा पॉइंट तीन सो पिछत्तर परसंट आ रहा है तो यह आवरेज टाक्स रेट है सबका अलगाएगा बॉस इसका कोई उनिवर्शन एंसर निए तुम यह बारा का पंदरा करो तो तो चेंज हो जाएगा तुम बीस कर तो चेंज हो जाएगा इन फाक्ट पुनीत जो पंदरा क्रोड वाला अद्वी था ना उसका भी मार्जिनल तो उसका तुमने मैक्सिमम तो बता दिया 42.744 उसका अगर तुम आवरेज रेट निकालो कि थोड़ा सा कम हो जाएगा क्योंकि पहला दस लाख में उसको भी कुछ बेनिफिट मिला था ना इसलिए क्लियर आवरेज सबका लग लगाएगा आवरेज मतलब टोटल टैस्वाइब टोडल लेंगा युग अगर अगर मालो तुम किसे बंदे का 51 लाख वाले बंदे का अवरेज रेट निकाल रहे हो तो उसमें तो भाई मार्जिनलिफ लेस हो गई वेन आयम राइटीं टोटल इस मींस बेसिक प्लस सरचाज माईनस माजिलिफ प्लस सैस वैसे वैसे करके पुरा तो इसमें भी सैस अगर डाल अचास आज अब बूल गए और बोलना चाहती है ठीक है सैस निकाल लेता है यह टैक्स है अचारा यह मनोच जो है यह कितना 12,000 लाख वाल है न तो सरचाज त चार परसन चेजन आउसो टोटल टैक्स इसका कितना रहा है इस मनुश्य का 179,400 अब निकाल लो इदम सही बोली है इदर अबरेज टैक्स रेट है इक वल्ट टोटल एक सिना देगा 179 400 भाई बारा लाग इंटू शो 14.95 ठीक्या तर तो फाइनल टैक्स फिगर सब कुछ कर कुरा के ठीक है टोटल टैक्स नायबिदी तो फाइनल फिगर टैक्स प्लस सर्चाज माइनस माजनली प्लस से सब जोड कीज़ाएगा उस दिवाइब डिवाइब इनकंट तो अबेडेट तो तो अबसेट तो सब का अलग-अलग आएगा पढ़ो एवरेज रेट तो एक बाज जरा एवरेज रेट मीज़ देरेट अराइवड एट बाई डिवाइडिंग दामाउंट ओफ इंकम टैक्स टोटल इंकम बाई टोटल इंकम ठीक है इसका एक्जाम्पल कॉपी में था कॉपी के दम लास्ट में तो हम लोगों से पूछा डिस्क्राइब की जिए आवरेज रेट और मैक्सिमूम रेट क्या होता है यह रहा कुश्चन अब तो एक लियर हो गया पूरा टैक्से अलगिशन एवाई प्यूई सब हो चुका अपना यह वाला एक टॉपिक देखर वेदर ट्रीटेड अस इंकम और यह बहुत बाद में आएगा यह एक टेबल जो दिख रहे है बहुत बाद में आएगा अभी नहीं है यह फिर स्पेश्ट इन बेड वाला वो जो टॉपिक था उसका क्वेश्चन नमबर त्री भी हम लोग द कि खतम होता है ना बेसिक पूरा ठीक है तो दिस वर्जावर फर्स चैप्टर बेसिक कॉंसेप्स पांच क्लास लगी अपना पूरा लेकिन कंप्लीट हो गया अब मैं नेक्स चैप्टर मूब करूंगा नेक्स क्लास में यहां तक लिए रहे देखो आज के बाद मैं चैप् चैप्टर ब्वक्स करो कोई नहीं कोई बात नहीं पर कॉपी कम से कम रिवाइस करते रहना मैं तुमको बता रहा हूं तुम्हारा लेविल अलग हो जाएगा और नहीं करोगे तो बूलते जाओ ओ गया अगले दिन से एक अग नया टॉटिक स्टार्ट करेंगे स्टॉप कर प्रहाब